सेंसेक्स और निफ्टी में भारी गिरावट सुबह से दर्ज की जा रही है सेंसेक्स 2600 अंग तक नीचे गिर चुका है जबकि निफ्टी 700 अंग लुड़ के आ है आपको बता दें कि इस गिरावट की वजह से निवेशकों के करीब साड़े नौ लाख करोड रुपए डूब गए एक तरह से बाजार में आज सुबह से ही हाहा कार मचा हुआ है ये बहुत चिंता जनक बाद है और ये गिरावट के संकेत को लेकर आ रही है बताने के लिए गौरव अगरवाल हमारे सायोगी जुड़ गए है गौरव क्यों गिरावट दर्च की जा रही है और इतनी ज्यादा गिरावट सेंसेक्स और निफ्टी में सबसे ज्यादा गिरावट है आज सुबह से आज कह सकते हैं आपकी आज का जो सोमवार है वो शेर बाजार में हाहा कार लेकर आया है अभी तक 800 से ज्यादा अंकों की गिरावट निफ्टी में देखी जा चुकी है और 2700 से ज्यादा अंकों की गिरावट सेंसेक्स में देखी जा चुकी है ये पूरी तरह से अंतराश्ट्री कारलों की वज़ा से गिरावट देखी जा रही है सबसे पहले है जो बड़ा कारण बताया जा रहा है वो ये है कि अमेरिका में मंदी के आसार दिख रहे हैं वहाँ पर मंदी की संभावना को जताने वाला इंडेक्स इस वक्त पॉइंट फाइट पे है जो की बताया जाता है कि बहुत प्रबल संभावना है अमेरिका में मंदी आए क्योंकि जुलाई में जो वहाँ नोक्रियों के आक्रिया हैं वो पिछले साल की तुलना में लगबग पचास फीजदी कमाएं और बेरोजगारी दर्भी वहाँ पड़ गई है दूसरी जो सबसे बड़ी कारण बढ़ कारण बताया जा रहा है बैंक आप जैपान का ब्यास दरों में बढ़ोतरी करना जिससे येन के दामों में बढ़ोतरी हुई है युद का उसके तेल की कीमतों में बढ़ोतरी हो सकती है अगर कोई बड़ी वार शर्ती है तो आठ साल के लगबग निचले इस तरों पर तेल की कीमते हैं आप देके इसका पूरी दुनिया पर असर पड़ रहा है जैपान का बाजार 1987 के बाद अभी सबसे बड़ी गिरावट देख रहा है निकेई 225 13% टूट चुका है ताइवान 6-7% टूट चुका है साउथ कोरिया 8% टूट चुका है सिंगापूर 4% टूट चुका है और भारतिये शेर बाजारों में भी इसका असर दिख रहा है जो भारतिये बाजारों में क्योंकि बहुत इस वक्त का उचे तरों पर भारतिये बाजार थे लोगों ने और लोगों ने काभी अच्छे पैसे बनाए थे तो वो अब यहां से अपने पैसों की बिक्वाली करते हुए दिख रहे हैं और यहां अभी जो दिखता है कि अभी शेर बाजार में वॉलिटालिटी इंडेक्स जो अस्थिरता का सूचकांग बताता है कि अगले 30 दिनों में बाजार कैसे होगा कहां जाएगा वो 40% से ऊपर आचुका है यानि अगले 30 दिनों में बाजार में अस्थिरता रह सकती है ऐसा वो बताता है भारतिये शेर बाजारों में अंतराश्टिये कारणों की वज़ा से और साथी डोमेस्टिक कोई ठीगर नहीं दिखता नहीं है जिससे बाजार को बहुत मजबूती मिले इसलिए बाजार में इतनी बड़ी बिक्वाली देखने को मिल रही है बिल्कुल और चिंता भी एक साथ आ चुकी है निवेशकों की क्योंकि कई लाफ करोड रुपए डूब गए निवेशकों के और कोई बड़ा ट्रिगर नहीं है डोमेस्टिक मारकेट में लेकिन अमेरिका में मं जंदी की आशंका के बीच भारती बाजार में ये हाहकार मच्रा इतनी जबरदस गिरावट है